राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण यानी एनआईए ने गुरुवार को रतलाम जिले के आलोट में छापामार कार्रवाई की। एजेंसी के अधिकारी शाम करीब चार बजे ग्राम खजूरी देवड़ा पहुंचे। यहां स्थानीय पुलिस की मदद से तेईस वर्षीय राहुल सेन नामक युवक को राउंड अप कर पूछताछ की गई। उसका मेडिकल टेस्ट भी करवाया गया है। पूछताछ के बाद राहुल सेन को आलोट के न्यायालय में पेश किया गया। यहां अग्रिम ट्रांजिट रिमांड लेने के बाद एनआईए की टीम राहुल सेन को लेकर रांची रवाना हो गई। बताया जा रहा है कि राहुल सेन आईएसआईएस के लिए काम करने वाले आतंकी फरहान अंसारी के संपर्क में था। फरहान को बीते दिनों गिरफ्तार किया गया है। एसपी राहुल कुमार लोढ़ा ने बताया, राहुल सेन के पास से कुछ सिम कार्ड्स, काला कपड़ा जिस पर आईएसआईएस का निशान है और एक काला चाकू बरामद किया गया है।
और अभी एनआईए के द्वारा उसकी गिरफ्तारी कर ली गई है। ट्रांजिट रिमांड पे उसको भिजवाने के लिए लोकल पुलिस उसको मदद कर रही है। और इसका अभी तक का जो है वो कनेक्शन जो पकड़ा गया व्यक्ति है उसके साथ में लगातार कांटेक्ट में रहना, बात करना और साथ साथ में इससे कुछ काला कपड़ा, काला चाकू जो कि आईएसआईएस का एक निशान है वो भी बरामद हुआ है और कुछ मल्टीपल सिम्स बरामद हुई है, उसको एनआईए के द्वारा जब्त करके और अग्रिम ट्रांजिट रिमांड की कार्रवाई जो है वो लोकल पुलिस की मदद से की जा रही है।